हमारा ब्रह्मांड लगभग 46 अरब लाइट ईयर्स में फैला हुआ है। इतने बड़े ब्रह्मांड में अनगिनत तारे मौजूद हैं और इन्हीं अनगिनत तारों की परिक्रमा करते हैं अनगिनत ग्रह, और इन्हीं ग्रहों में से कुछ ग्रह बहुत ही रहस्यमय होते हैं। आज हम ऐसे ही कुछ मिस्टीरियस प्लैनेट्स के बारे में जानेंगे। ग्लिस 1214b एक एक्सोप्लैनेट है जो ग्लिस 1214 नाम के तारे का चक्कर लगाता है। इसकी खोज दिसंबर 2009 में हुई थी और ये हमसे 48 लाइट ईयर्स दूर ओफिकस कॉन्स्टेलेशन में स्थित है। ये प्लैनेट हमारी पृथ्वी से भी बड़ा है और इस पूरे प्लैनेट पर सिर्फ पानी ही पानी है। NASA का ऐसा अनुमान है कि इस ग्रह की सतह 100% पानी से घिरी हुई है। इस ग्रह को वाटर वर्ल्ड या ओशियन प्लैनेट भी कहा जाता है और साइंटिस्ट के बीच ये एक मिस्ट्री बना हुआ है। ट्रेस 2b एक एक्स्ट्रा सोलर प्लैनेट है जो हमारी सोलर सिस्टम से 750 लाइट ईयर्स दूर स्थित है। ट्रेस 2b एक बड़ा प्लैनेट है। यह हमारी पृथ्वी से लगभग 14 गुना बड़ा है। इस प्लैनेट की खोज साल 2011 में हुई थी और ये एक बहुत ज़्यादा गर्म ग्रह है। इसका औसत तापमान करीब 980 डिग्री सेल्सियस है और इस ग्रह को the darkest known planet भी कहा जाता है क्योंकि ये कोयले से भी काला ग्रह है। अपने ऊपर पड़ने वाली 1% से भी कम लाइट को ये रिफ्लेक्ट करता है और इसीलिए ये ब्रह्मांड का सबसे काला ग्रह है। 40 लाइट ईयर्स दूर मौजूद 55 कैंक्री ए नाम के तारे की परिक्रमा करने वाला प्लैनेट 55 कैंक्री ई इस ब्रह्मांड का सबसे मूल्यवान ग्रह है क्योंकि यह ग्रह कार्बन के एलोट्रॉप्स, डायमंड और ग्रेफाइट से बना है और इसे DiamondPlanet भी कहा जाता है। इस प्लैनेट की कीमत 26.9 नॉनिलियन डॉलर्स यानी 26.9 × 10⁻³⁰ US dollars है। इस प्लैनेट की खोज साल 2004 में माइकल एंडल और फ्रिट्ज बेनेडिक्ट के टीम ने मिलकर की थी। यह प्लैनेट हमारी सोलर सिस्टम से 64 लाइट ईयर्स दूर मौजूद वल्पेकुला कॉन्स्टेलेशन में स्थित है। यह प्लैनेट दिखने में बिल्कुल पृथ्वी की तरह ही नीला दिखता है, लेकिन यह पृथ्वी से बिल्कुल ही अलग है। इस प्लैनेट पर सिलिकेट यानी कांच की बारिश होती है और इससे होने वाली ब्लू लाइट की स्कैटरिंग के कारण यह प्लैनेट नीला दिखाई देता है। इस प्लैनेट का टेम्परेचर 1000 डिग्री सेल्सियस है और यहाँ 7000 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से हवा बहती है। वेस्ट 12b Jupiter जितना बड़ा एक प्लैनेट है जो उसके होस्ट स्टार के बहुत ज़्यादा करीब है। यह इतना करीब है कि यह अपने तारे का चक्कर लगभग एक दिन में ही पूरा कर लेता है। इतने करीब होने के कारण इस प्लैनेट का तापमान लगभग 2200 डिग्री सेल्सियस है और इस प्लैनेट को लाइट ईटिंग प्लैनेट भी कहा जाता है।
केल्ट 9b Jupiter से भी 2 गुना बड़ा प्लैनेट है, जो कि 670 लाइट ईयर्स दूर स्थित है। दिन में इस प्लैनेट का टेम्परेचर 4327 डिग्री सेल्सियस होता है, जो कि कई तारों की सरफेस टेम्परेचर से भी ज़्यादा है। ये प्लैनेट इस ब्रह्मांड का सबसे गर्म ग्रह है। ये प्लैनेट अपने होस्ट स्टार का एक चक्कर सिर्फ 36 घंटे में ही पूरा कर लेता है, यानी इसका एक साल सिर्फ 36 घंटे का होता है और इसी एक साल की साइकिल में 2 बार समर और 2 बार विंटर सीजन आता है। पृथ्वी से 57 लाइट ईयर्स दूर मौजूद ग्लिस 504b एक जोवियन प्लैनेट है। ये प्लैनेट जुपिटर की तरह ही गैस जायंट है, लेकिन ये जुपिटर से 4 गुना ज़्यादा मैसिव है। इसकी खासियत है इसका कलर। यह ग्रह पूरी तरह गुलाबी है। यह इसके एटमॉस्फेयर में होने वाले स्कैटरिंग इफेक्ट के कारण होता है। यह एक सुंदर ग्रह है, लेकिन इसका टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा है। यह प्लैनेट पृथ्वी से बहुत दूर स्कॉर्पियस कॉन्स्टिलेशन में स्थित है। यह ब्रह्मांड का सबसे पुराना ग्रह है। इसकी उम्र करीब ब्रह्मांड की उम्र जितनी ही मानी जाती है। इस प्लैनेट का निर्माण ब्रह्मांड के निर्माण के कुछ सालों बाद ही हुआ था। जहां ब्रह्मांड का निर्माण लगभग 14 बिलियन साल पहले हुआ था, तो वही इस प्लैनेट का निर्माण 12.7 बिलियन साल पहले हुआ था। इस प्लैनेट को the genesis planet और मेथुसेला के नाम से भी जाना जाता है। ग्रीक भाषा में मेथुसेला का मतलब उम्रदराज होता है। रॉक प्लैनेट वो इंटरस्टेलर ऑब्जेक्ट होते हैं जो किसी सौरमंडल का हिस्सा नहीं होते। ऐसे प्लैनेट जिस सौरमंडल में बने होते हैं या जिस तारे से ग्रेविटेशनली बाउंड होते हैं उससे अलग हो जाते हैं। ये प्लैनेट्स ऐसे ही ब्रह्मांड में घूमते रहते हैं। इन प्लैनेट्स के करीब कोई भी तारा ना होने के कारण इन प्लैनेट्स पर हमेशा अंधेरा ही रहता है और ये प्लैनेट्स बेहद ही ठंडे होते हैं और इन प्लैनेट्स पर जिंदगी पनप पाना नामुमकिन ही है। साइंटिस्ट के अनुमान के मुताबिक सिर्फ हमारी गैलेक्सी मिल्की वे में ही करीब 50 अरब रॉक प्लैनेट्स मौजूद हैं। Kepler 78b planet mass, radius और मीन डेंसिटी के मामले में पृथ्वी के ही समान ही। हमारी पृथ्वी की तरह ये प्लैनेट भी आयरन और रॉक से बना है, लेकिन पृथ्वी के मुकाबले ये बेहद ही गर्म ग्रह है। इसका टेम्परेचर करीब 2000 डिग्री सेल्सियस है। केपलर 78b को लावा प्लैनेट के नाम से भी जाना जाता है। तो ये थे हमारे ब्रह्मांड के 10 मिस्टीरियस एक्सोप्लैनेट्स। ऐसे ही space और साइंस से रिलेटेड इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।